रामायन की कुछ तत्व जो बहुत कम लोगों को पता है। सीता अपने बच्पन के दोरान भगवान शिव के धनुष को उठाने में काम्याब रही, इसलिए राजा जनक ने सीता के स्वयमवर में धनुष तोड़ने की शर्त रखी। नंदी बैल ने रावन को श्राप दिया था कि बंदर तेरे विनाश का कारण बनेंगे। गिलहरी के शरीर पर सफेद धारियां भगवान राम द्वारा दी गई हैं। रावन के तीन बीवियों से हुए साथ महान योध्धा पुत्र थे इंद्रजीत, अतिकाय, अक्षे कुमार, नरांतक, देवांतक, त्रिशिरा, प्रेहिस्त। जहां भगवान राम को भगवान विश्नु का अवतार माना जाता है, वहीं लक्षमन को विश्नु से जुड़े सांप शीशनाग का अवतार माना जाता है। वन्वास के दौरान सीता का नाम वैदे ही था। गायत्री मंत्र रामायन के प्रतेक 1000 श्लोक के बाद आने वाले पहले अक्षर से बनता है। राम और उनके भायों के अलावा राजा दश्रत की एक बेटी भी थी जिसका नाम शांता था। रावन को पहले से पता था कि वह राम के हाथों मारा जाएगा। भगवान राम ने अपने परम प्रिय भाई लक्षमन को मृत्यु दंड दिया था। भगवान राम की पतनी सीता राजा जनक की अपनी बेटी नहीं थी। राम सर्यू नदी में डूब कर पृत्वी से चले गए। गुडाकेश लक्षमन का दूसरा नाम है। अगर आप भगवान श्री राम से प्यार करते हैं तो तो कमेंट में जैश्री राम और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जैश्री राम।